हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे कविता कवितावली। इस कविता को उत्तर कांड से लिया गया है और इस कविता के रचयिता श्री तुलसीदास जी हैं। तुलसीदास जी इस कविता में संसार में जीविका के लिए किए जाने वाले कर्मशील कामों का वर्णन कर रहे हैं, जैसे कि किसबी, किसान, कुल, बनिक, भिखारी, भाट, चाकर, चपल, नट, चोर, चार, चेटकी, पेट को पढ़त, गुण गढ़त, चढ़त गिरी। यहाँ पर तुलसीदास जी कह रहे हैं कि किसबी अर्थात श्रम करने वाले जो रोज काम करते हैं, किसान, बनिया, भिखारी, भाट अर्थात जो दूसरों की प्रशंसा करने वाले होते हैं, चाकर यानी कि नौकर और चपल नट अर्थात जो तमाशा दिखाते हैं, चोर और चार चेटकी अर्थात बाजीगर होते हैं। ये सभी पेट को पढ़त अर्थात पेट के लिए पढ़ते हैं, गुण गढ़त अर्थात जो भी सीखते हैं और पढ़ते हैं वो पेट के लिए पढ़ते हैं। चढ़त गिरी, गिरी अर्थात पर्वत होता है, पर्वत की चढ़ाई भी पेट के लिए ही करते हैं। अटत गहन गन अहन अखेटकी अर्थात गहन गन मतलब होता है घना जंगल, घने जंगल में शिकार के लिए भी पेट की खातिर ही जाते हैं। ऊंचे नीचे करम, धर्म अधर्म करी, पेट को ही पचत बेचत बेटा बेटकी। यहाँ पर तुलसीदास जी कह रहे हैं कि पेट की खातिर ही ऊंचा नीचा काम करते हैं अर्थात शुभ अशुभ काम करते हैं और धर्म अधर्म करते हैं। पेट की खातिर ही अपनी बेटा बेटी को भी बेच सकते हैं अर्थात बेच देते हैं। तुलसीदास जी कह रहे हैं कि तुलसी बुझाई एक राम घनश्याम ही ते, आगी बढ़ावत बड़ी है आगी पेट की। यहाँ पर कह रहे हैं कि जो पेट की आग होती है वो तो जंगल की आग से भी बड़ी होती है और जंगल की आग तो बुझ भी सकती है परंतु पेट की आग नहीं बुझ सकती। तो तुलसीदास जी अपने जो भगवान राम हैं उन्हीं के सहारे हैं और कह रहे हैं कि पेट की आग तो भगवान राम ही बुझा सकते हैं, जो घन जो घनश्याम हैं और श्याम रंग के हैं। इस कविता में तुलसीदास जी कह रहे हैं कि जो हमारी समस्याएं हैं वो सिर्फ राम भगवान के सहारे ही सारी दूर हो सकती हैं। अब दूसरी कविता में देखते हैं, खेती न किसान को, भिखारी को न भीख, बलि बनिक को बनीज, न चाकर को चाकरी, जीविका विहीन लोग सिद्धमान सोच बस। यहाँ पर तुलसीदास जी कह रहे हैं कि अकाल के कारण, अब अकाल पड़ा है तो उसके कारण किसान को, किसान की फसल बर्बाद हो गई है, जिससे किसान को धान नहीं मिला है और भिखारी को भीख नहीं मिला और बनिया का व्यापार नहीं चल रहा है। बनिक अर्थात व्यापारी होता है तो बनिया का व्यापार नहीं चल रहा है। चाकर को चाकरी अर्थात चाकर जो नौकर होते हैं उन्हें नौकरी नहीं मिल रही है। तो इस कारण से जीविका विहीन लोग सिद्धमान सोच बस, कहें एक एकन सो कहाँ जाई का करी। तुलसीदास जी कह रहे हैं कि किसी के पास रोजगार नहीं है अर्थात काम नहीं है तो लोग सोच रहे हैं कि हम कहाँ जाएं।
और का, क्या करें, क्या काम करें। वेदहु पुराण कही लोकहु बिलोकियत, साकरे सबय पै राम रावरे कृपा करी। यहाँ पर तुलसीदास जी कह रहे हैं कि वेद पुराण में भी कहा गया है, वेदहु पुराण कही अर्थात वेद पुराण भी कहता है कि, और लोकहु विलोकियत अर्थात लोक में भी अर्थात संसार में भी सुना गया है कि सभी दुख भगवान राम की कृपा से दूर हो जाते हैं। दारिद दसानन दबाई दुनी दीनबंधु, दुरित दहन देखी तुलसी हाहा करी। तुलसीदास जी कह रहे हैं कि जो दरिद्र रूपी दानव है वो हमें परेशान कर रहा है, अर्थात इस देश को दुबाई दे रहा है, अर्थात दबा रहा है। तो हे प्रभु, हे दीन बंधु, तुलसीदास जी कह रहे हैं कि हे प्रभु, आप इस दुविधा से और इस दुख से आप ही हमें दूर कर सकते हैं जो संसार में हाहाकार मचा रहा है। तुलसीदास जी भगवान राम के ही सहारे हैं और उन्हीं को अपने दुखों के से मुक्ति दिलाने का सहारा समझ रहे हैं। इस कविता में तुलसीदास जी की राम भक्ति प्रकट हो रही है और पूरी कविता में ब्रज भाषा का प्रयोग हुआ है। अब तीसरी कविता में देखिए, धूत कहो अवधूत कहो राजपूत कहो जोलाहा कहो कोई, काहू की बेटी सो बेटा न ब्याहब, काहू की जाति बिगारब न सोऊ। यहाँ पर तुलसीदास जी कह रहे हैं कि कोई मुझे चाहे कुछ भी कहे, धूत कहे अर्थात धूर्त कहे या अवधूत कहे अर्थात परम ज्ञानी कहे या अज्ञानी कहे, मुझे कोई राजपूत कहे या जुलाहा कहे, जुलाहा अर्थात जो कपड़ों की बुनाई करते हैं उन्हें जुलाहा कहते हैं। तो तुलसीदास जी कह रहे हैं कि कोई मुझे धूर्त कहे या परम ज्ञानी कहे या राजपूत कहे या जुलाहा कहे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। काहू की बेटी सो बेटा न ब्याहब, मुझे किसी की बेटी को किसी के बेटे से ब्याहना नहीं है। काहू की जाति बिगाड़ब न सो अर्थात मुझे किसी की जाति भी बिगाड़नी नहीं है। तुलसी सरनाम गुलामू है राम को, जाको रुचय सो कहे कछु ओऊ। तुलसीदास जी कह रहे हैं कि मैं तो भगवान राम का गुलाम हूँ अर्थात उनका दास हूँ, जिनको जैसा मन लगे जैसा रुचे वो मुझे वैसा ही कहे। यहाँ गुलामू अर्थात उनका दास और रुचय अर्थात जिनको जो पसंद है वो मुझे वैसा कह सकता है। तुलसीदास जी आगे कह रहे हैं कि मांगी के खैबो मसीत में सोइबो, लैबो को एकू न दैबो दो। तुलसीदास जी कह रहे हैं कि मैं मांग कर खा लूँगा और मसान में सो लूँगा अर्थात जो मस्जिद होता है वहाँ पर सो लूँगा, मुझे किसी से कोई लेना देना नहीं है। यहाँ पर काहू की में अनुप्रास अलंकार है और इस कविता में भी ब्रज भाषा का प्रयोग हुआ है। तुलसीदास जी की इसमें दास्य दास्य की जो भावना है वो झलक रही है।